Hello friends, welcome to my channel. आज हम मीठे मीठे टेस्टी टेस्टी नारियल के लड्डू बनाएंगे। लड्डू मुझे तो बहुत पसंद है और नारियल के लड्डू बहुत जल्दी भी बन जाते हैं। और ये लड्डू हम बिना मावा, बिना दूध, बिना चीनी के बनाएंगे। तो आइए देखते हैं बिना मावा, दूध और चीनी लड्डू कैसे बनाएं। लड्डू बनाने के लिए गैस पर हमने कढ़ाई चढ़ा दी है। अब कढ़ाई में दो छोटे चम्मच घी डाल देंगे। अब कढ़ाई में एक बाउल नारियल का बुरादा डाल देंगे। अब इसे दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर रोस्ट करेंगे ताकि नारियल का मॉइस्चर या हम कहें गीलापन निकल जाए। ध्यान रहे, नारियल को हमें ब्राउन नहीं होने देना है। दो से तीन मिनट रोस्ट होने के बाद हम गैस बंद कर देंगे। अब हम इसमें एक छोटी कटोरी अमूल का मिठाई मैट ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे इसी तरह से चलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं हमारा लड्डू का मिक्सचर रेडी है। अब मिक्सचर को थोड़ा ठंडा होने के लिए रख दें। अब हम बारी बारी से एक एक लड्डू बनाएंगे। मिक्सचर थोड़ा गुनगुना रहे तभी हम लड्डू बांधेंगे। अब मिक्सचर को हथेली पर ले लेंगे और इस तरह से प्रेस करके लड्डू को राउंड शेप दे देंगे। गोल गोल टेस्टी टेस्टी लड्डू बनकर तैयार है। अब हम नारियल के बुरादे में लड्डू को इस तरह से रोल कर देंगे तो हमारा टेस्टी नारियल लड्डू बनकर तैयार है। इसी प्रकार हम सारे लड्डू बनाकर तैयार करेंगे।
ज़रा देखिए, गोल मटोल टेस्टी टेस्टी नारियल के लड्डू बनकर तैयार हैं, वो भी सिर्फ दो मिनट में। ये लड्डू आप किसी भी फेस्टिवल पर बना सकते हैं। ये बहुत कम इंग्रेडिएंट्स के साथ जल्दी बन जाते हैं। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं और इसी तरह की हमारी नई नई टेस्टी टेस्टी रेसिपीज़ देखने के लिए यूट्यूब पर chef Babita's cook house channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.